थाना न्यू अशोकनगर थाने की टीम ने तीन चोरों को गिरफ्तार करके सफलता हासिल की और चोरी का सामान भी बरामद किया। न्यू थाना अशोकनगर में एक शिकायत दर्ज की गई थी पाँच अप्रैल को कि कुछ सामान चोरों ने चोरी कर लिया है, जिसके बाद एक थ्री सेवेंटी नाइन आईपीसी की धारा में एक मामला को दर्ज कर लिया गया, जिसके बाद जांच के दौरान आसपास के इलाकों में सीसीटीवी फुटेज का विश्लेषण किया गया और मंडावली इलाके के आयुष गोल को मुखबिरों और बीट स्टाफ की मदद से पहचान लिया गया था। मोनू, जो पहले थाना मंडावली में तैनात थे, उन्होंने मुख्य चोर को गिरफ्तार कर लिया था और उसके उदाहरण के तौर पर दो सहयोगी को और गिरफ्तार कर लिया था, जिसका नाम पवन और मोहित पाल है, जो कि मंडावली और जगतपुरी के रहने वाले हैं। आरोपी आयुष गोयल ने खुलासा किया है कि चोरी की गई सोने की चैन मुथूट फिनकॉर्प प्रीत विहार दिल्ली के पास एक गिरवी है और उसके कब्जे से मुथूट फिनकॉर्प की एक पर्ची भी बरामद की गई है। तत्पश्चात आरोपियों की कहने के पर मुथूट फिनकॉर्प से चोरी की गई संपत्ति यानी सोने की चैन बरामद की गई। तीन आरोपियों की गिरफ्तारी के साथ एक अन्य मामले में चोरी हुआ एक मोबाइल फोन भी बरामद कर लिया है। इसके अलावा इनके पास से और भी कैश थे, जिनके पास दो लैपटॉप, एक हाई एंड कैमरा मैकन निकॉन भी बरामद कर लिया है। पुलिस अब इन तीनों से पूछताछ कर रही है। इनको हम बता दें कि शनिवार की रात को गिरफ्तार किया, जहां आज सारे दिन इनसे लगातार पूछताछ चल रही है कि आखिरकार इन तीन के साथ कितने और लोग हैं और कितने किस किस इलाकों में इन्होंने चोरी की है।